लिटिस्ट न्यूज अपडेट्स देखने के लिए आम आदमी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का पटन दबाना ना भूलें ये एफिल टावर आप देख रहे हैं ये पैरिस वाला एफिल टावर नहीं है और ना ही उतना बड़ा है लेकिन इसके बनने के पीछे जो कहानी है वो इसको पैरिस वाले एफिल टावर से वी महत्वपूर बनाती है तो आए जानते हैं इसके पीछे की पूरी कहानी कहा जाता है कि एक पिता अपने बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं करता और उसके अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर गुजरने की कोई सीमा नहीं होती ये मामला भी कुछ ऐसा ही है जो क्यूबा की राजधानी हवाना से निकल कर सामने आ रहा है जिसमें एक पिता ने अपने बेटे के लिए एफिल टावर बना कर खड़ा कर दिया दरसल हुआ ये कि हवाना के रहने वाले सेल गोडो के बेटे के फोन में वाइफाई के नेटवर्क नहीं आते थे तो इसके बाद बाप ने बेटे की इच्छा पूरी करने के लिए कुछ ऐसा किया जिससे हर कोई हैरान रहे गया सेल गोडो नामा के एक शक्स के बेटे ने अपने पिता से वाइफाई का इंटिना पनवाने के लिए कहा इसके बाद बाप ने घर की छट पर 13 फीट लंबा एफिल टावर ही खड़ा कर दिया बाप के इस कारणामे को देखकर आसपास के लोग हैरान रहे गए और इसके बाद ये घटा सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई वाटलब हो कि सैल गोडो अकाउंटेंट का काम करते हैं लेकिन जब बेटे की इच्छा पूरी करने की बात आई तो खुद उन्होंने अपने हातों से लोहे का ये एफिल टावर घर पर खड़ा कर दिया लोहे का काम उन्होंने अपने पिता से सीखा था आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वो कभी पैरिस नहीं गए थे ना ही उन्होंने कभी एफिल टावर देखा था लेकिन इसके बाद दिन्होंने एफिल टावर को फिल्मों और तस्वीरों में देखकर खड़ा कर दिया इस टावर को बनाने में उनके बेटे ने भी उनकी खूब मदत की बेटा ही उनके पास एफिल टावर का मॉडल तदा फोटो लेकर आया था सेल गोडो ने बताया कि जब उनके बेटे ने वाइफाई एंटीना बनाने की मांग की तो उनके मन में एक खयाल आया कि क्यों ना एफिल टावर ही बना दिया जाए इसका एंटीना की तरह भी इस्तमाल होगा और देखने में भी अच्छा लगीगा हाला कि जब सेल गोडो ने एफिल टावर बना लिया तो उसकी खुबसूरती देख उन्होंने अपना मन बदल लिया और सोचा कि एंटीने की तरह प्रयोग करने से टावर की खुबसूरती खत्म हो जाएगी एक बात द्वारा अपने बेटे के लिए बनाए गए आफिल टावर को सोचल मीडिया पर बहुत पसंद किया जा रहा है और लोग बात की तारीफ में कसीदे पढ़ रहे हैं